केमसी कैंसर संस्थान, केमसी, हेल्थ सिटी, बागपत रोड, मेरट, उत्री भारत का आधुनिक्तम, एवं, अत्यांत सुरक्षित, रोबोटिक, रेडियो थेरेपी, वाइटल बीम, जो साइबर नाइफ की तुलना में एकदम सही वे सुरक्षित है, रैपिट आर्क से सुसर संस्थान, 24 x 7, हर प्रकार की कैंसर के आउपरेशन, क्यूमो थेरेपी और प्रतेक प्रकार की रेडियो थेरेपी पर रेडियो सर्जरी उपलब्ध है, कैंसर को पहचान निकले, आधुनिक्तम, पैट, सीटी, उचित शुल्पर उपलब्ध है, मेरट परेट नस्थल नहीं हैं, लेकिन यहां बड़े पैमाने पर अवेद रूप से होटल संचालिप किये जा रहे हैं, आवासे कलोनी में खुले इन होटलों में होने वाली गती विधियों से छित्री नागरिक परेशान है, लेकिन कह कुछ नहीं सकते, इन होटलों के खिलाब मेरट पुलिस ने बड पुलिस अधिकार से अपने ताले डाले हैं, इसके अलावा पुलिस आपचायरता पूरा करने के नाम पर होटल मालिकव का आर्थिक वे मानसिक उत्पिडन कर रही है, इसके अलावा छापे मारी में भी भेद भाव किया गया है, कुछ होटलों को निशाना बनाया गया जब कि कुछ की तरफ देखा तक नहीं गया, बता दें कि इस अभियान में पुलिस ने 53 होटलों को बंद कराया जबकि 6 सील कर दिये गए हैं, बीती रात जिन लोगों के ओयो होटल सील अथुआ ताले डाले गए हैं, उन्होंने SSP से भी मुलाकात की थी, पहले देखिए चापे सियल कर दो आ थाखिए ने स्टेशने की रफन मुलें, बताइन सियल भी मुल ऊगराओं, जो चे खोगिए युटियो के अचिए कि ऊचेशने को अचेशने कर दो निश्तिक बंद बंद कर दो को अधियन सेंटर्च की जुचिई conscious of pretty mad! कि ऐन पहादी कि गैए हो. करेंगे किसे बात करेंगे किसको गिराया दिया किराय से क्या हुआ हुआ है अब परेशान हैं अब परेशान हैं आप ओनर है ना तो हम परेशान हो जो आप इसको बोले लोगाई नहीं है इस बारे में सियो ब्रह्मपुरी सुचिता सिंग ने यह जानकारी दी थी टीपी नगर ठाना शेत अंतरगर वेधिया स्पुरी चौपी है जहां पे कई वेटर हैं इनसे लगातार शिकायते प्राफ्ट हो रही थी कि जो रेसिडेंशल एरिया में डोग रहा है उनको परेशानी हो रही थी इसी के अंतरगर आज मेरे तता है यहां पर चेकिंग अभ्यान चलाए गया इसमें कुल 9 होटलों को चेक किया गया जिसमें में तौर पे यह चेक किया गया कि वो सराय आक में रेजिस्टर्ट है कि नहीं उनकी CCTV फोटेज हो रखते हैं एक मेने की नहीं रखते हैं इसके अल जो है उनकी पूर्ती करने के बाद ही होटलों का संचालन भी भविश्य में भी लगातार इसी तरह का अभ्यान चलाया जाएगा और अगर इसमें कोई भी कमी पाई जाती है तो विदेकारवाई की जाएगा सर अभी कुछ होटल्स पे चापे पड़े हैं इसमें आपका क्या गहना है मेरा नाम विपल सिंगल है महामंतरी मेरट होटेलियर्स एंड रेस्टूरेंट एस्सेशेशन अभी दो दिन पूर मेरट पुलिस द्वारा मेरट के विविन होटल में हर एक थाना चेतर में लगबग कहें तो पांस से दस होटल पर चापे मारे की गई वज़ा बताए गए उनसे कागज मांगे गए सरायट के पंजी करंड के पुलिस द्वारा दी जाने वाली फायर एनोसी के वे अन्य प्रकार के पंजी करंड के उनसे कागज मांगे गए जो है उपस्तित होकर वहाँ पर नहीं दे पाए जिस कारण उन्हें सील किया गया सील करने वालों में दो होटल सुनने में आ रहे हैं कुछ होटल से उन्होंने ताला लगा कर जबरन ताली थाने द्वारा ले जाए गई है और होटल को बिना किसी कागजी कारवाई के उन्हें बंद कर दिया गया इसके विरोध में हम जाकर के जिलादिकारी मौद्दे से मिलेते हैं अन्यतिक कार्य कुछ होते ही नहीं है अगर आप किसी प्रकार से उनकी आईडी नहीं लेते हैं किसी भी व्यक्ति को होटल में ठेंडने की संपून आजादिय कोई भी कानून उन्हें होटल में ठेंडने से मने नहीं करता है परिशानी है क्राइम की, क्राइम कब होता है जहां हम आईडी नहीं लेते हैं या किसी प्रकार की CCTV फुटेज नहीं होती है आवशकता है होटल व्यवसाईयों को जागरूप करने की कि वे अपने यहाप पर CCTV कैमरा लगाएं जिसकी फुटेज वे तीस दिन तक स्टोर करकर रखें और साथ ही अपना रेजिस्टर पूरा रखें जिसमें आगंतुक जो भी कोई आने वाले गेस्ट हैं उनकी संपून डिटेल उसके अंदर हो और जो भी लोग ठेहरे हुए हैं उनकी आईडी होटल द्वारा ली जाए आप जिलादिकारी से मिले उन्होंने क्या कहा है जिलादिकारी मौद्दे के सामने हमने अपने विशे रखा कि सराय एक का लेजिस्टेशन का पंजी करन का विशे पुलिस का शायद नहीं है फायर अनुसी फायर विभाग देखता है वह थाना नहीं देखता है उसके लिए फायर पुलिस को जाना चाहिए था और होटल को किसी भी विवसाई का होटल सीन प्रेवेंसे सील करने की जो पावर्स है वो डीम साब के पास है या मिरट विकास प्राधी करन के पास नहीं है वह पुलिस के पास नहीं है अगर उनके पास है तो वो केवल एक अपना नोड बनाकर डीम को या मिरट विकास प्राधी करन को दे सकते है आवशक्ता है सबसे पहले जागरुक करने की कि वह अपने आप पंजी करंड कराने के लिए कुछ समस्याइं आती हैं जैसे मेरट विकास प्राधीकरंड की वे टफ सवाल है जो नहीं हो पाता है इसलिए गाजेबाद विकास प्राधीकरंट के अंदर का ताने वाले जितने भी होटल से उनके साथ प्राधीकरंट की सुईकृति नहीं ली जाती है बाकि सारी फर्मल्टी पूरी कर सरायक्ट कर रेजिस्ट्रिशन कर दिया जाता है प्रेवसाईयों पर लागू होने वाले जितने भी नियम है उन्हें एक बार बता दिया जाए और उसके अंदर जो आसान नियम है उनको पहले तीन महीने में फॉलो करने के लिए बाद्धे किया जाए जैसे सीसी टीवी कैमरा जिस भी होटल पर सीसी टीवी कैमरा एंट्री और एग्जिट पर नहीं लगा होगा आप उसे बंद कर सकते हैं एसोसीशन भी उसके बचाव में नहीं आएगी जो भी व्यक्ति अपना रजिस्टर पूरा नहीं करेगा आगंतुकों के लिस्ट नहीं बनाएगा या ठेंडने वालों की आईडी अपने पास नहीं रखेगा एसोसीशन उनके साथ बिलकुल नहीं खड़ी है आवशकता है इन दो चीजों पर जोड रालने की जब तीन महीने बाद सभी होटल के अंदर ये सुनिश्चित हो जाए कि सभी जंगे कैमरे लग गए हैं सभी जंगा आईडी ली जाने लगी है उसके बाद अगला स्टेप उठाते हुए पंजी करण की बात की जाए तब उन्हें दोशी ठहराया जाए तब उन्हें बंद करने की बात की जाए सबसे पहले प्रथन दस्टिया महाँ पर कैमरे लगने, आईडी ली जाना और रेजिस्टर पूर्ण करने का काम होना आवश्य है इस ख़बर में फिलाल इतना ही, आप देखते हैं फर्टवाइट डॉट टीवी, नमस्कार